हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है आकाश और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Kahani Crime Ki चैनल पर। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज जो कहानी मैं आपको सुनाऊंगा उसके बारे में शुरू में ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा, बस इतना जान लीजिए कि आज की कहानी अमेरिका से है और ये कहानी आपको बिल्कुल काल्पनिक लगेगी, मगर मैं आपको बता दूं कि ये कहानी बिल्कुल रियल है। तो चलिए अब मैं सीधे कहानी पर आता हूँ। कहानी शुरू होती है Portland से, जो कि अमेरिका की एक स्टेट ओरेगॉन का सबसे बड़ा शहर है। बुधवार 24 नवंबर 1971 की दोपहर में 40 से 45 साल का एक शख्स Portland इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुंचता है। उसकी हाइट लगभग 6 फुट या उससे थोड़ी ही कम होगी। उसने एक डार्क कलर का business suit, white shirt, black tie और डार्क ब्राउन शूज़ पहन रखा था। साथ में उसने ऊपर से एक ब्लैक रेनकोट भी डाल रखा था और हाथ में एक ब्लैक कलर का ब्रीफकेस भी ले रखा था। उस दिन एयरपोर्ट पर ज़्यादा भीड़ नहीं थी क्योंकि अगले दिन 25 नवंबर को अमेरिका में थैंक्स गिविंग डे मनाया जाता है, जिसमें कि लोग वाग अपने जानने वालों से मिलते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं और थैंक यू बोलते हैं। और उस दिन पूरे अमेरिका में छुट्टी होती है, तो ज़्यादातर लोग पहले ही अपने रिश्तेदारों के यहाँ पहुँच जाते हैं। इसलिए 24 नवंबर 1971 को एयरपोर्ट पर बहुत कम लोग थे। एयरपोर्ट पहुंचने के बाद वो आदमी Northwest ओरिएंट एयरलाइंस के काउंटर पर जाता है और वहां पहुंचने के बाद वो Portland से Seattle के लिए एक वन वे टिकट खरीदता है, जिसके लिए वो 20 डॉलर पे करता है कैश में, और काउंटर पर अपना नाम Dan Cooper बताता है। जिस फ्लाइट में उसे टिकट मिली वो थी फ्लाइट नंबर 305 और वो प्लेन एक Boeing 727 था। टिकट लेने के बाद Cooper बोर्डिंग गेट की तरफ जाता है। उस टाइम पे एयरपोर्ट पे ना तो कोई मेटल डिटेक्टर होता था और ना ही कोई चेकिंग, बस जो एक चीज़ आपको बोर्डिंग के लिए चाहिए होती थी वो थी टिकट। तो बोर्डिंग वगैरह करने के बाद Cooper Northwest Orient airlines की फ्लाइट नंबर 305 में पहुंचता है और सबसे पीछे की लाइन में जो सीट थी वहां जाकर वो बीच वाली सीट नंबर 18 सी पर बैठ जाता है और अपने बगल वाली सीट पर वो अपना ब्रीफकेस रख देता है। उसके दूसरे तरफ की जो सीट थी वो भी खाली थी। उसके बाद वो एक काले रंग का चश्मा लगाता है, अपनी सिगरेट जलाता है और फिर बर्बन और सोडा का एक ड्रिंक ऑर्डर करता है। उस फ्लाइट में Cooper के अलावा 35 पैसेंजर और थे और Cooper 36वां। उसके अलावा 3 फ्लाइट अटेंडेंट, एक पायलट, एक को पायलट और एक फ्लाइट इंजीनियर भी था। तो कुल मिलाकर उस फ्लाइट में 42 लोग थे और वो फ्लाइट लगभग 2/3 खाली थी। दोपहर दो बज के पचास मिनट पर यह फ्लाइट अपने तय वक्त पर Portland इंटरनेशनल एयरपोर्ट से टेक ऑफ करती है और लगभग आधे घंटे बाद इसे Seattle के टकोमा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करना था। फ्लाइट टेक ऑफ करने के थोड़ी देर बाद ही Cooper अपनी जेब से एक पर्ची निकालता है और अपने बगल से गुजर रही एक फ्लाइट अटेंडेंट, जिसका नाम Florence Schaffner था, वो उसे रोकता है और वो पर्ची उसे देता है। फ्लोरेंस वो पर्ची लेती है, उसे देखकर मुस्कुराती है और वहां से चल देती है। उसे लगता है कि ये कोई फ्लर्ट टाइप का आदमी है और अपना फ़ोन नंबर देने की कोशिश कर रहा है और उसके साथ पहले भी कई बार ऐसा हो चुका था। तो फ्लोरेंस उस पर्ची को पढ़े बिना ही अपनी जेब में रख लेती है।
Cooper जब ये देखता है कि उसने पर्ची पढ़े बिना ही अपनी जेब में रख लिया तो वो उसे दोबारा अपने पास बुलाता है और उसके कान में धीरे से कहता है कि अगर आपने वो पर्ची पढ़ ली हो तो ठीक है, नहीं तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे पास एक बॉम्ब है। जैसे ही ये बात फ्लोरेंस सुनती है, वो घबरा जाती है। फिर वो पर्ची खोलकर देखती है तो उसमें लिखा था कि मिस, मेरे पास एक बॉम्ब है और मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ आकर बैठें। उसके बाद फ्लोरेंस अपनी एक साथी फ्लाइट अटेंडेंट जिसका नाम Tina Mucklow था, उसे बुलाती है और वो पर्ची दिखाती है। ये पर्ची देखने के बाद टीना भी घबरा जाती है, मगर वो फिर भी Cooper से पूछती है कि कहीं आप मजाक तो नहीं कर रहे? तो Dan Cooper Tina Mucklow से कहता है कि आप मेरे पास बैठिए, मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। फिर टीना उसके बगल में जो खाली सीट थी उस पर बैठ जाती है। उसके बाद Cooper अपना ब्रीफकेस खोलता है और उसे दिखाता है। उस ब्रीफकेस में आठ डायनामाइट की स्टिक थी जो कि चार चार के बंडल में एक साथ जुड़ी हुई थी। एक बैटरी थी और बहुत सी तारें उससे जुड़ी हुई थी। ये देखने के बाद वो दोनों और घबरा जाते हैं। फिर Cooper बोलता है कि ये Plane Hijack हो चुका है और मैं चाहता हूँ कि आप मेरी जो डिमांड है वो इस प्लेन के कैप्टन तक पहुँचाएं। उसके बाद Cooper एक पर्ची पर अपनी डिमांड लिखवाता है। उसकी डिमांड थी कि उसे आज पाँच बजे तक दो लाख अमेरिकी डॉलर चाहिए, चार पैराशूट चाहिए, दो प्राइमरी बैक पैराशूट और दो रिजर्व फ्रंट पैराशूट। और जब ये प्लेन लैंड करे तो इस प्लेन को रिफ्यूल करने के लिए रनवे पर एक ईंधन से भरा ट्रक होना चाहिए और अगर कोई भी चालाकी हुई तो मैं इस प्लेन को उड़ा दूंगा। उसकी ये डिमांड लेकर फ्लोरेंस उस फ्लाइट के कैप्टन विलियम स्कॉट के पास पहुंचती है। इधर टीना भी Cooper के बगल में बैठकर उस प्लेन के इंटरकॉम से कैप्टन विलियम को सारी सिचुएशन बताती है। उसके फौरन बाद कैप्टन विलियम Seattle एयरपोर्ट के एटीसी यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोल से संपर्क करते हैं और सारी घटना की जानकारी देते हैं कि ऐसे ऐसे एक आदमी जिसका नाम Dan Cooper है, उसने फ्लाइट नंबर 305 को हाईजैक कर लिया है, उसके पास एक बॉम्ब है और उसकी ये ये डिमांड है और अगर उसकी डिमांड पूरी नहीं हुई तो वो ये प्लेन बॉम्ब से उड़ा देगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी जैसे ही ये खबर सुनती है वहाँ भी हड़कंप मच जाता है। उसके तुरंत बाद FBI को इस हाईजैकिंग की जानकारी दी जाती है और लोकल पुलिस और एयरपोर्ट सिक्योरिटी को भी अलर्ट कर दिया जाता है। इधर Cooper टीना से कहता है कि जब तक उसकी ये सभी डिमांड पूरी नहीं की जाती तब तक ये प्लेन Seattle में लैंड नहीं करेगा और ये भी मांग करता है कि उसे जो दो लाख अमेरिकी डॉलर चाहिए वो सभी 20-20 डॉलर की शक्ल में होने चाहिए। उसके बाद टीना इंटरकॉम के जरिए ये बात पायलट तक पहुंचाती है और फिर पायलट ये बात एटीसी को बताते हैं। फिर लास्ट में ये तय किया जाता है कि ठीक है, अभी उसकी सारी डिमांड पूरी कर देते हैं, बाद में कहीं तो वो लैंड करेगा और उसे वहीं दबोच लेंगे। इस दौरान फ्लाइट 305 Seattle पहुंच गई, पर क्योंकि Cooper ने कहा था कि जब तक उसकी मांग पूरी नहीं होती तब तक ये प्लेन लैंड नहीं करेगा, तो पैसेंजर के बीच पैनिक ना फैले इसलिए ये अनाउंसमेंट की गई कि एक छोटी सी मैकेनिकल प्रॉब्लम की वजह से फ्लाइट को Seattle पहुंचने में वक्त लगेगा।
और ये प्लेन एयरपोर्ट के आसपास ही आसमान में अगले दो घंटों तक गोल गोल चक्कर लगाता रहा और फ्लाइट के अंदर Cooper अपनी सिगरेट पीता रहा, जिसे जलाने के लिए उसने Tina Mucklow का भी साथ लिया क्योंकि एक हाथ में उसने उस बॉम्ब का डेटोनेटर पकड़ रखा था। इस दौरान टीना ने Cooper से पूछा कि उसने हाईजैकिंग के लिए Northwest ओरिएंट एयरलाइंस को ही क्यों चुना, क्या उसे इस एयरलाइंस से कोई बदला लेना था? तो Cooper बोला, नहीं, मुझे बस बदला लेना था, पर इस एयरलाइंस से नहीं, बस ये एक इत्तेफाक है कि मैं इस एयरलाइन में बैठा। इधर इन दो घंटों के दौरान FBI Seattle के फर्स्ट नेशनल बैंक से 20-20 डॉलर की शक्ल में 2 लाख डॉलर का इंतजाम करती है और इन सभी नोटों के सीरियल नंबर नोट करवाती है ताकि आगे कभी ये पैसे खर्च हो तो Cooper को पकड़ा जा सके। आज 2021 में इन 2 लाख डॉलरों की कीमत लगभग 13 लाख डॉलर के आसपास है और अगर इन डॉलरों को भारतीय करेंसी में कन्वर्ट करूं तो आज इसकी कीमत होती है लगभग 10 करोड़ रुपए। खैर, अब वापस कहानी पर आते हैं। पैसों का इंतजाम करने के बाद वहीं के एक स्काई डाइविंग स्कूल से चार पैराशूट का भी इंतजाम किया गया और शाम पाँच बज के चौबीस मिनट पर एटीसी के जरिए फ्लाइट के कैप्टन को खबर दी जाती है कि उसकी सभी डिमांड पूरी कर दी गई है। फिर कैप्टन ये खबर टीना को देते हैं और टीना Cooper को। उसके बाद Cooper प्लेन को लैंड करने की इजाज़त देता है और कहता है कि इस प्लेन को सभी फ्लाइटों से दूर एक अलग रनवे पर खड़ा करे और लैंड करने से पहले उस फ्लाइट की सभी खिड़कियों को बंद करवा देता है ताकि बाहर से कोई भी ये देख ना सके कि अंदर क्या मूवमेंट हो रही है। और आखिरकार शाम पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर Flight 305 Seattle के टकोमा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करती है। उसके बाद Seattle एयरपोर्ट का मैनेजर दो लाख डॉलर और चार पैराशूट लेकर उस बोइंग 727 के पीछे वाले गेट पर पहुंचता है। उस वक्त बोइंग 727 ही इकलौता ऐसा कमर्शियल प्लेन था जिसके गेट पीछे की साइड से भी खुलते थे और उस गेट में एक सीढ़ी भी लगी होती थी। उसके बाद Tina Mucklow पीछे वाले गेट से बाहर आती है और एयरपोर्ट के मैनेजर से दो लाख डॉलर जो कि बोरी में भरे हुए थे, क्योंकि 20-20 के छोटे नोट होने की वजह से उन पैसों की बहुत सारी गड्डियां बन गई थी और सिर्फ उन पैसों का वजन ही लगभग 23 पाउंड यानी साढ़े दस किलो हो गया था। तो टीना उन पैसों और पैराशूट को लेकर Dan Cooper के पास पहुंचाती है। इस दौरान प्लेन में फ्यूल भरने का काम भी शुरू हो चुका था और जब Cooper की इन सभी डिमांडों को पूरा कर दिया गया तो उसके बदले में उसने प्लेन में बैठे सभी 35 मुसाफिरों को एयरपोर्ट पर उतरने की इजाज़त दे दी और साथ में दो फ्लाइट अटेंडेंट को भी, जिसमें कि एक Florence Schaffner भी थी जिसे उसने सबसे पहली बार पर्ची दी थी। इनमें से कई मुसाफिरों को तो ये तक पता नहीं था कि वो जिस प्लेन से उतर रहे हैं वो हाईजैक हो चुका है। कुछ मुसाफिर जिन्होंने पैसों और पैराशूट को प्लेन में ले जाते देखा, सिर्फ वही इस बारे में थोड़ा बहुत कुछ जानते थे। अब उस बोइंग 727 में सिर्फ पांच लोग बचे थे, एक कैप्टन विलियम स्कॉट, एक को पायलट बिल रैटजैक, एक फ्लाइट इंजीनियर हैरोल्ड एंडरसन, एक फ्लाइट अटेंडेंट Tina Mucklow और एक खुद Dan Cooper.
उसके बाद Cooper चार पांच शर्तें और रखता है। पहला कि इस प्लेन को मैक्सिको ले चलो, मगर उसे बताया जाता है कि ये प्लेन डायरेक्ट मैक्सिको नहीं जा सकता, हमें बीच में कहीं उतरकर इसे रीफ्यूल करना पड़ेगा। फिर Seattle से मैक्सिको के बीच Cooper को दो ऐसे ऑप्शन दिए जाते हैं जहां वो उतरकर रिफ्यूल कर सकते थे। पहला फिनिक्स एरिजोना और दूसरा रीनो नेवाडा। काफ़ी सोच विचार करने के बाद Cooper Reno Airport पर रिफ्यूल करने की मंजूरी दे देता है। दूसरा कि इस प्लेन के पीछे की सीढ़ी को खुला रखना है, मगर उसे बताया जाता है कि पीछे की सीढ़ियों को खुला रखकर ये प्लेन टेक ऑफ नहीं कर सकता और उसे ऑप्शन दिया जाता है कि जब ये प्लेन हवा में होगा तब वो इस सीढ़ी को खोल सकता है, तो Cooper इसके लिए मान जाता है। तीसरा कि इस प्लेन की स्पीड 200 माइल से ज़्यादा नहीं होगी। चौथा कि इस प्लेन का लैंडिंग गियर पूरे सफ़र के दौरान खुला रहेगा। और पांचवा कि प्लेन के दोनों तरफ के विंग्स के फ्लैप 15 डिग्री तक झुके रहेंगे। एयरपोर्ट अथॉरिटी और FBI उसकी इन सब शर्तों को मान लेती है और फिर शाम सात बजकर छत्तीस मिनट पर लगभग दो घंटे बाद ये प्लेन Seattle एयरपोर्ट से रीनो नेवाडा के लिए टेक ऑफ करता है। Boeing 727 के हवा में पहुंचने के लगभग पाँच मिनट बाद ही Cooper साथ बैठी Tina Mucklow से कहता है कि अब वो भी कॉकपिट में चली जाए और उसे अंदर से लॉक कर ले और अब इसके बाद उसे कोई डिस्टर्ब ना करे। टीना उसकी बात सुनने के बाद कॉकपिट की तरफ जाने लगी और कॉकपिट में पहुंचने के बाद उसे अंदर से लॉक करने से पहले एक आखिरी बार उसने Cooper को देखा तो वो प्लेन के बीचों बीच खड़ा था और अपनी कमर से कुछ बांध रहा था, शायद वो पैसे थे। इसके बाद टीना कॉकपिट को अंदर से बंद कर लेती है और अब उस प्लेन में पीछे सिर्फ Cooper ही था। अच्छा, जब ये प्लेन Seattle एयरपोर्ट से उड़ा तो इस प्लेन पर नज़र बनाए रखने के लिए इसके पीछे यूएस एयरफोर्स के दो F one zero six fighter jets भी लगा दिए गए, जिनमें कि एक Boeing 727 के ऊपर उड़ रहा था और एक नीचे। बाहर तेज हवाओं के साथ बारिश भी हो रही थी और ये प्लेन 200 माइल्स की रफ्तार को बरकरार रखते हुए 10,000 फीट की ऊंचाई पर अपने तय रूट पर उड़ रहा था। लगभग 8 बजे के आसपास कॉकपिट के अंदर लाइट इंडिकेट होती है कि पीछे की सीढ़ी को खोला गया है और एयर प्रेशर भी चेंज हो रहा था। इसका मतलब था कि प्लेन के अंदर बाहर से हवा आ रही है। तो कैप्टन विलियम इंटरकॉम के जरिए Cooper से बात करने की कोशिश करते हैं, मगर Cooper उस कॉल का कोई जवाब नहीं देता और उनमें से किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वो पीछे जाकर देखे कि आखिर चल क्या रहा है, क्योंकि Cooper ने किसी को भी पीछे आने से मना किया था। इसके लगभग 10 से 15 मिनट बाद कॉकपिट में बैठे सभी लोगों को प्लेन में एक झटका और बहुत तेज एक एयर प्रेशर महसूस होता है, जिसकी वजह से सभी के कान थोड़ी देर के लिए सुन्न पड़ जाते हैं, मगर थोड़ी देर बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। और इसके दो घंटे बाद रात लगभग दस बज के पंद्रह मिनट पर यह प्लेन रेनो के ताहोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सुरक्षित लैंड करता है और इस प्लेन की पीछे की सीढ़ी अब भी खुली हुई थी।
Reno Airport पर पहले से ही FBI के एजेंट्स, रेनो पुलिस और सुरक्षा बल Cooper को पकड़ने की तैयारी में बैठे थे और बोइंग 727 के लैंड करते ही ये सभी इस प्लेन को चारों तरफ से घेर लेते हैं। मगर वो जैसे ही इस प्लेन में घुसते हैं उन्हें कहीं भी Cooper दिखाई नहीं देता। पर Cooper जिस सीट पर बैठा था वहां से उन्हें दो पैराशूट मिलते हैं, एक खुला और एक रिजर्व पैराशूट। Cooper ने जो सिगरेट पिए थे उसके आठ बचे हुए बड्स भी मिलते हैं और एक काले रंग की क्लिप ऑन टाई भी मिलती है जिसमें कि एक टाई क्लिप भी लगी थी। वो एजेंट्स उस प्लेन का चप्पा चप्पा छान मारते हैं, पर उन्हें ना तो बॉम्ब मिलता है, ना ही पैसे और ना ही Cooper का कोई नामो निशान। इसका मतलब था कि वो Seattle से रेनो के बीच पैराशूट पहनकर पैसों समेत रात के अंधेरे में उस प्लेन से कूद गया। मगर अब सवाल ये था कि आखिर Cooper कूदा कहाँ, क्योंकि ना तो उस फ्लाइट में बैठे किसी शख्स ने उसे कूदते हुए देखा और ना ही उन फाइटर जेट्स के पायलटों ने जो बोइंग 727 के ऊपर और नीचे उड़ रहे थे। उसके बाद उस फ्लाइट के क्रू मेंबर्स के जरिए FBI को पता चलता है कि रात के लगभग आठ बज के तेरह मिनट पर प्लेन में एक झटका महसूस हुआ था, तो हो सकता है कि Cooper उसी वक्त इस प्लेन से कूदा होगा। और जिस रूट पर यह प्लेन चल रहा था उसका नाम था विक्टर 23। तो इस रूट और टाइमिंग के हिसाब से Cooper जिस जगह कूदा वो जगह Portland से चौंसठ किलोमीटर दूर उत्तर की तरफ थी और एरियल वॉशिंगटन और लुइस नदी के आसपास थी। उसके बाद उसी रात फ्लाइट के सभी क्रू मेंबर्स और चश्मदीद पैसेंजर की मदद से Dan Cooper का स्केच बनवाया गया और फिर अमेरिकी इतिहास में किसी भी इंसान को ढूंढने के लिए आज तक का सबसे बड़ा मिशन शुरू हुआ और इसे नाम दिया गया NORJAK. अगली सुबह से ही उस इलाके के कई किलोमीटर एरिया में सर्च ऑपरेशन चलाया गया जहां Cooper कूदा था। वो पूरा एरिया जंगलों और बड़े-बड़े पेड़ों से ढका हुआ था और Cooper को उस एरिया में ढूंढना ऐसा था जैसे भूस के ढेर में सुई ढूंढना। मगर फिर भी ये सर्च ऑपरेशन चलता रहा। ग्राउंड पर सर्च करने के लिए लोगों की बहुत बड़ी-बड़ी टीम बनाई गई जिन्होंने अगले कई महीनों तक कई किलोमीटर आगे पीछे दाएं बाएं सब जगह छान मारा। आसमान में हेलीकॉप्टर से भी ढूंढा गया, नदी के अंदर भी ढूंढने की कोशिश की गई, मगर कोई फायदा नहीं हुआ। ना तो Cooper मिला, ना ही उसकी लाश, ना ही कोई पैसे और ना ही कोई पैराशूट। अब जैसे ही ये खबर न्यूज़ चैनल्स और न्यूज़पेपर में आई तो लोगों के बीच ये खबर ऐसे फैली जैसे जंगल में आग। हर कोई ये जानना चाहता था कि आखिर वो रहस्यमय इंसान कौन है जो रात के अंधेरे में आसमान में उड़ते हुए एक प्लेन से गायब हो गया। इस दौरान एक न्यूज़पेपर ने गलती से उसका नाम Dan Cooper की बजाय DB Cooper छाप दिया और फिर इसके बाद वो इसी नाम से मशहूर हो गया। उसके बाद FBI ने उसे उसके नाम Dan Cooper, जो कि उसने Portland एयरपोर्ट पर दिया था टिकट खरीदने के लिए, उस नाम की भी हिस्ट्री खंगाली गई, मगर इस नाम का कोई भी शख्स नहीं मिला। फिर FBI ने उन सीरियल नंबर को भी पब्लिक कर दिया जिस सीरियल नंबर के नोट DB Cooper को दिए गए थे, ताकि पब्लिक की मदद ली जा सके। कई न्यूज़पेपर्स ने तो यहाँ तक ऐलान किया था कि अगर कोई भी शख्स इस सीरियल नंबर का एक नोट भी लाएगा तो उसे उसके बदले पाँच हजार डॉलर तक का इनाम दिया जाएगा, मगर इसके बाद भी कुछ हाथ नहीं लगा।
FBI शुरू से ही ये मानती रही कि जिन हालातों में Cooper प्लेन से कूदा, उन हालातों में उसका जिंदा बचना नामुमकिन था, जिसके लिए FBI ने कुछ थ्योरीज दी। एक कि जब Cooper प्लेन से कूदा तो कूदने से पहले उसने कुछ भी तैयारी नहीं की। ना तो उसने ऐसे कपड़े पहने थे जो स्काई डाइविंग में पहना जाता है, ना ही जूते, ना ही दस्ताने, ना ही चश्मा और ना ही हेलमेट। और जो पैराशूट उसने अपने लिए चुना, उस पैराशूट को भी अपने हिसाब से कंट्रोल नहीं किया जा सकता था। उस दिन बाहर तेज हवाओं के साथ साथ बारिश भी हो रही थी और ऊपर से अंधेरा। तो कूदने के बाद उसे होश ही नहीं रहा होगा कि वो कहाँ जा रहा है और अंधेरे में वो एक पेड़ के ऊपर गिरा होगा और उसकी मौत हो गई होगी। दूसरा कि जब वो प्लेन से कूदा तो वो सीधे लुइस नदी में जाकर गिरा और नवंबर के महीने में वहां का टेम्परेचर माइनस डिग्री में रहता है। प्लेन से कूदने से पहले उसने अपनी कमर से पैसों की बोरी को भी बांधा था, जिसका कि खुद का वजन ही लगभग साढ़े दस किलो था। तो पानी में गिरने के बाद ना तो वो खुद संभल सका होगा और पैसों के वजन और कंधे पर बंधे पैराशूट ने और परेशानी पैदा कर दी होगी और पानी इतना ठंडा था कि अगले कुछ मिनटों में ही Cooper की मौत हो गई होगी। मगर FBI की इन दोनों थ्योरी पर शक और सवाल इसलिए उठे कि अगर Cooper की मौत हो गई तो अभी तक उसकी लाश क्यों नहीं मिली, जिसकी वजह से ये इन्वेस्टिगेशन ऐसे ही चलती रही। इस घटना के लगभग 9 साल बाद 10 फरवरी 1980 को ब्रायन इनग्रम नाम का एक 8 साल का बच्चा अपने माँ बाप के साथ कोलंबिया नदी के किनारे एक बीच, जिसका नाम टीना बार था, वो वहां पिकनिक मनाने के लिए जाता है और आग जलाने के लिए वो रेत में गड्ढा खोदता है। अचानक से उसे लगता है कि रेत में कुछ दबा हुआ है और जब वो थोड़ा और खोदता है तो उसे वहां से 20-20 डॉलर की 3 गड्डियां मिलती हैं। ये नोट काफ़ी पुराने लग रहे थे और उसमें टोटल जो अमाउंट था वो था 5800 डॉलर। उसके बाद ये नोट FBI को दिए गए और जब इनका सीरियल नंबर मिलाया गया तो वो उन सीरियल नंबर से मैच हो गए जो Cooper को दिए गए थे। उसके बाद से आगे कई बार टीना बार बीच की खुदाई की गई, मगर इन 3 नोट के बंडलों के अलावा वहां से और कुछ नहीं मिला। पर फिर भी ये सबूत मिलने के बाद FBI को लगा कि अब ये केस सॉल्व हो जाएगा। मगर इन पैसों ने केस को सुलझाने की बजाय और उलझा दिया, क्योंकि टीना बार बीच जहां ये पैसे मिले वो लगभग वहां से 27 किलोमीटर दूर था जहां Cooper ने छलांग लगाई थी। तो सवाल ये था कि आखिर ये पैसे यहाँ आए कैसे? इसके लिए एक थ्योरी ये आई कि जब Cooper प्लेन से कूदा तो उसके कुछ पैसे लुइस नदी में गिर गए और वो नोट बहते बहते कोलंबिया नदी में आ गए और फिर कोलंबिया नदी के जरिए टीना बार तक पहुंच गए। मगर प्रॉब्लम यहाँ ये थी कि लुइस नदी जिस जगह कोलंबिया नदी से मिलती है वहां से कोलंबिया नदी टीना बार की उल्टी दिशा में बहती है, तो उन पैसों का कोलंबिया नदी में मिलने के बाद टीना बार बीच पर पहुंचना पॉसिबल नहीं था। और ये तीनों नोट की गड्डियां एक साथ बहकर एक ही बीच के किनारे एक ही जगह पर आकर रुक जाएं, वो भी नेचुरल तरीके से, ये भी पॉसिबल नहीं लगता। तो क्या प्लेन से कूदने के बाद Cooper जिंदा बच गया था और ये पैसे Cooper ने ही उस बीच पर छुपाए थे, या फिर किसी और को ये पैसे मिले और उसने यहाँ आकर छुपा दिए? इसका जवाब किसी के पास नहीं था।
इधर अमेरिका में कई लोग D.B. Cooper को एक हीरो की तरह मानने लगे थे। कई लोगों का मानना था कि जिस तरह से Cooper ने यह हाईजैक किया और उसके बाद हवा में गायब हो गया और आज तक FBI जैसी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी भी उसे ढूंढ नहीं पाई और जिस तरीके से उसने FBI को चकमा दिया वो काबिले तारीफ है और ये एक परफेक्ट क्राइम था। एरियल वॉशिंगटन जहां Cooper कूदा, वहां से कुछ दूरी पर एक दुकान है जिसमें आज भी कई लोग थैंक्सगिविंग डे पर Cooper की कामयाबी का जश्न मनाने आते हैं। उधर FBI भी Cooper की खोज में लगी रही, लंबी छानबीन चली, हर पॉसिबल जगह को खंगाला गया। साल दर साल बीतते गए मगर Cooper का कोई पुख्ता सबूत नहीं मिला। Cooper से मिलते जुलते कई सस्पेक्ट को उठाया गया, जिनमें से कई लोग तो ऐसे थे जिनके फैमिली मेंबर्स ने खुद आकर कहा कि उसकी वाइफ D.B. Cooper थी, उसका भाई D.B. Cooper था, उसके अंकल D.B. Cooper थे, मगर कभी भी कोई ऐसा सबूत नहीं मिला जो ये साबित कर सके कि वो ही D.B. Cooper है। ये इन्वेस्टिगेशन ऐसे ही चलती रही और साल 2011 आ गया। इन बीते हुए सालों के दौरान FBI ने लगभग 1000 से भी ज़्यादा सस्पेक्ट को टारगेट किया, जिसकी वजह से साल 2011 तक इस केस की इतनी फाइल्स बन चुकी थी कि अगर इन फाइलों को एक के ऊपर एक रखा जाए तो इसकी ऊंचाई लगभग 40 फीट तक हो जाएगी। FBI ने जितने भी सस्पेक्ट को टारगेट किया उनमें से एक सस्पेक्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट था उसका नाम था Richard Floyd McCoy junior. Cooper के गायब होने के लगभग चार महीने बाद ही 7 अप्रैल 1972 को रिचर्ड ने बिल्कुल Cooper जैसे ही यूनाइटेड एयरलाइंस की फ्लाइट 855 को एक हैंड ग्रेनेड और एक पिस्तौल के दम पर हाईजैक किया था। उसने भी एयरपोर्ट पर टिकट लेने के लिए Cooper जैसे नकली नाम का इस्तेमाल किया था। उसने भी अपनी डिमांड एक पेपर पर लिखकर दी थी। उसने भी चार पैराशूट की डिमांड की थी, बस उसने दो लाख डॉलर की बजाय पाँच लाख डॉलर की डिमांड की थी। और उसने भी जिस एयरक्राफ्ट को हाईजैक किया वो Boeing 727 था और पैसे लेने के बाद वो भी प्लेन के पिछले दरवाजे से कूद गया था। मगर उसके दो दिन बाद ही 9 अप्रैल 1972 को FBI Richard McCoy को पकड़ लेती है और सभी को लगता है कि वही Cooper है। मगर एक चीज़ जो उसे Cooper साबित करने के आड़े आ रही थी वो थी उसकी उम्र। 1971 में जिस दिन Cooper ने Plane Hijack किया उस टाइम रिचर्ड मकॉय की उम्र सिर्फ 29 साल थी, पर चश्मदीदों के हिसाब से Cooper की उम्र 1971 में 45 से 50 के बीच थी। उसके अलावा रिचर्ड मकॉय ने ना तो कभी ये माना कि वो ही Cooper है और ना ही कभी मना किया। उसके दो साल बाद ही 1974 में एक पुलिस मुठभेड़ के दौरान रिचर्ड मकॉय की गोली लगने से मौत हो जाती है और उसके साथ ही सभी सवाल भी खत्म हो जाते हैं। मगर आज Cooper के पिए हुए सिगरेट बट्स से मिले डीएनए के जरिए ये साबित किया जा सकता था कि रिचर्ड मकॉय ही D.B. Cooper है या नहीं, जो कि 1972 में पॉसिबल नहीं था क्योंकि उस वक्त डीएनए की सुविधा नहीं थी। मगर बड़े ही रहस्यमय तरीके से ये सारे सिगरेट के बट्स FBI के पास से गायब हो गए और ये कैसे गायब हुए FBI के पास इसका कोई जवाब नहीं है।
उसके बाद 8 जुलाई 2016 को FBI कहती है कि हमने पूरी कोशिश की D.B. Cooper को ढूंढने की, हमने इन बीते हुए सालों में अपनी सभी मैन पावर का इस्तेमाल कर लिया, मगर वो कहाँ से आया और कहाँ गया ये हमें नहीं मालूम। और आखिरकार 45 साल बाद FBI अपनी हार मान लेती है। Richard McCoy के अलावा और भी कई इंपॉर्टेंट सस्पेक्ट थे, जैसे Kenneth Peter Christiansen, Robert Rackstraw, Lynn Doyle Cooper, Barbara Dayton, Robert Lepsy, Sheridan Peterson, William J Smith, Duane Weber और इनके अलावा और भी बहुत से। मगर आज उनचास साल बाद 2021 में भी ये पता नहीं चल सका है कि आखिर D.B. Cooper कौन था, जो आसमान में उड़ते हुए प्लेन से रहस्यमय तरीके से रात के अंधेरे में खो गया और ऐसा खोया कि फिर कभी नहीं मिला। उसे जमीन खा गई या आसमान निगल गया, ये आज तक पता नहीं चल सका, क्योंकि ना तो वो खुद मिला और ना ही उसकी लाश। ये केस अमेरिकी इतिहास का इकलौता ऐसा हाईजैकिंग का केस है जो आज तक सॉल्व नहीं हुआ और आज भी रहस्य बना हुआ है। तो ये थी कहानी उस रहस्यमय इंसान D.B. Cooper या Dan Cooper की। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये कहानी पसंद आई होगी। अगर आपको कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कहानी कैसी लगी, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप मेरी कोई भी कहानी मिस ना करें और इस चैनल के साथ ऐसे ही जुड़े रहें। मैं आपसे मिलूंगा अगली कहानी में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you very much.